दोस्तों, हम नया फ़ोन लेते हैं, एक साल तक, दो साल तक वो अच्छे तरीके से चल भी जाता है, लेकिन उसके बाद वो जो फ़ोन है स्लो होने लगता है या फिर हैंग होने लगता है। तो इस वीडियो में मैं आपको कुल मिलाकर चार ऐसी सेटिंग बताऊंगा कि वो अगर आप अपने फोन में करोगे तो आपका फोन जो है वो पहले जैसा, नया जैसा काम करने लगेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं Tech Mind. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं।
दोस्तों, कुल मिलाकर जो चार सेटिंग है उनमें से सबसे पहली वाली जो सेटिंग है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको करना यह है कि आपको जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में आपको आपका फ़ोन जो होता है वो सॉफ्टवेयर अपडेट जो है उसको आपको बंद कर देना है। तो आपको अबाउट डिवाइस में जाना है। अगर आपका रेडमी का फ़ोन है तो अबाउट डिवाइस जो है वो सबसे ऊपर होता है। तो ये मेरा सैमसंग का फ़ोन है, इसमें सबसे नीचे है, तो अबाउट डिवाइस में जाना है। अब यहाँ पे देखिए, और ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है डाउनलोड अपडेट्स ऑटोमेटिकली, ठीक है, तो इसका जो टिक है आपको निकाल देना है। तो ये ऐसा करने से क्या होगा कि आपका जो मोबाइल होता है वो हमेशा क्या करता है, कंपनी के सर्वर में जाकर वहाँ पे अपडेट्स ढूंढ वहाँ पे ढूंढता रहता है। तो इस यहाँ प्रोसेस में हमारी रैम जो है वो कंज्यूम हो जाती है। तो इसको आप अपडेट जो है उसको बंद कर दीजिए। और शेड्यूल्ड सॉफ्टवेयर अपडेट जो है इसको भी आप बंद कर दीजिए। तो ऐसा करने से आपकी जो रैम है वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बचने वाली है। उसके बाद मैं आपको दूसरी सेटिंग आपको बताने वाला हूँ। तो आपको जाना है प्ले स्टोर पर, ठीक है, प्ले स्टोर आपका खुल जाएगा और यहाँ पे जो थ्री लाइन दिख रही है उस पर आपको टैप करना है। उसके बाद जाना है सेटिंग में। अब सेटिंग में यहाँ पे ऑटो अपडेट्स ऐप्स ये जो ऑप्शन है, ठीक है, इस पर आपको टिक करना है। तो यहाँ पर ऑटो अपडेट्स ऐप्स जो है वो आपको ऑफ कर लेना है। तो ऑफ करने से क्या होगा, आपका प्ले स्टोर जो है वो हमेशा यहाँ पे क्या करता है, अगर आपका ओवर एनी नेटवर्क या फिर ओवर वाईफाई ओनली होगा तो वो हमेशा प्ले स्टोर में जाकर जो ऐप्स होते हैं उनका जो अपडेट्स है वो वहाँ पे खोजता रहता है। तो ये करने से भी आपकी जो रैम है यहाँ पे बचने वाली। तो ये हो गई दूसरी सेटिंग। इसके बाद आपको तीसरी सेटिंग ये करनी है कि आपका अपना मोबाइल जो होता है यहाँ पे उसका जो सिंक्रोनाइज प्रोसेस जो होता है, यहाँ पे आप सिंक देख रहे हो, अगर ये एनेबल रहेगा तो भी आपका फ़ोन जो है वो स्लो हो जाता है। तो सिंक जो होता है वो हमेशा हमारे जो कॉन्टैक्ट्स होते हैं, ईमेल्स होते हैं, इनको हमेशा सिंक्रोनाइज करता रहता है और इसमें वो रैम ज़्यादा यहाँ पे कंज्यूम करता है। तो आपको सिंक को यहाँ पे डिसेबल कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे टर्न ऑफ सिंक जो है इस प्रकार से ये टर्न ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे भी हमारी जो रैम है वो यहाँ पे बचने वाली है। इसके बाद जो आखिरी वाली सेटिंग है बहुत ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपको फिर से जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में आपको ये जो डेवलपर ऑप्शन ये जो दिख रहा है, ठीक है, इसमें जाना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये डेवलपर ऑप्शन जो है वो एनेबल नहीं रहता, उसको हमें एनेबल करना पड़ता है। तो हम यहाँ पे अबाउट डिवाइस में जाएंगे तो सैमसंग के फ़ोन में जो बिल्ड नंबर होता है, ठीक है, सॉफ्टवेयर इन्फो में ये जो बिल्ड नंबर होता है इस पर आपको तीन या चार बार टैप करने के बाद ये डेवलपर ऑप्शन खुल जाता है। तो यहाँ पे मैं बिल्ड नंबर पे क्लिक कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मेरा ऑलरेडी एनेबल है। अगर आपका एम आई का रेडमी का फ़ोन है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ठीक है, डेवलपर ऑप्शन को एनेबल करने के लिए आपको अबाउट डिवाइस में जाना होगा और M I U I version जो है उस पर आपको चार से बार पाँच बार जो है वो टैप कर लेना है, तो आपका डेवलपर ऑप्शन खुल जाएगा। तो आपको डेवलपर ऑप्शन में जाना है। एम आई के फ़ोन में एडिशनल सेटिंग में डेवलपर ऑप्शन होता है, तो यहाँ पे मेरा ओपन वह सेटिंग में ही है। तो यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन जो है उसको ऑन करना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो Windows animation scale, transition animation scale और एनिमेटेड ड्यूरेशन स्केल, ये जो है तीन ऑप्शन यहाँ पे स्केल जो है उनका वन एक्स दिखाता है। तो यहाँ पे एनिमेशन को आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद इसका भी एनिमेशन ऑफ कर देना है और तीसरे नंबर का भी एनिमेशन ऑफ करना है। तो एनिमेशन जो होता है, जो हम मोबाइल यूज़ करते हैं तो ऐप्स लॉन्च में या फिर कहीं पर भी एनिमेशन जो होता है वो एनिमेशन के लिए हमारी रैम जो है वो ज़्यादा कंज्यूम हो जाती है। अगर आप एनिमेशन ऑफ रखोगे तो उतनी ही रैम जो है वो आपकी बच जाएगी और उसी रैम को आप अपने प्रोसेस में जो भी आप यूज़ करते हो, व्हाट्सएप, यूट्यूब जो भी यूज़ करते हो, उसमें बची हुई रैम का इस्तेमाल अपना फ़ोन जो है वो कर देता है। तो दोस्तों ये चार कुल मिलाकर जो सेटिंग है वो चार सेटिंग आप अपने मोबाइल में कीजिए। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपका फ़ोन जो है वो नया जैसा काम करने लगेगा।